आप अपनाफ मार्ग कंश्क और श्ड़ी तरोग अब तो थोड़ा मेंचानिकल वाइबरेशन के बेनीफिट्स क्या है उसके लिमिटेशन स्क्राइब क्या है उसके द्रोगेग्स क्या है कॉस क्या है उससा हमने श्टडी हिया था अब आज हम डिस्कस करेंगे मेकैनिकल वाइब्रेशन पर यूज होने वाली कुछ इंपोर्टेंट टर्म्स एन क्लासिफिकेशन ओप मेकैनिकल वाइब्रेशन और यूज हम स्टडी करेंगे उसमें सबसे पहला है आपका प्रियोडिक मोशन क्या होता है कि जो मोशन विच रिपीट इटसेल्फ आफ्टर एन इक्वल इंटर्वल उफ टाइम इक्वल इंटर्वल उफ टाइम में जो वाइब्रेशन जो है अपने आपको रिपीट कर रही है वो आपका क्या है क्रियोडिक मोशन क्लियर, vibration क्या है, motion which repeat itself, वो vibration है, बट अगर वो equal interval के time पर अपने आपको क्या अगर यह repeat कर रही है, तो periodic motion है, time period क्या है, time taken to complete one cycle, जैसे हमारी यह कोई vibration हो रही है, suppose it's sinusoidal wave में है, और यह एक cycle इसकी यहाँ पर complete होई, यह one cycle होई, इस one cycle को complete करने में, जो time consume होगा, वो हमारा क्या होगा time period, और frequency क्या होती है, इसी time period का reciprocal, frequency क्या होती है, इसी time period का reciprocal, clear, simple harmonic motion, vibration में, हम जितने भी, vibration में, हम जितने भी अपनी motions की study करेंगे, सब oscillatory motions है, और हम उसको क्या मानते हैं, कि वो सब simple harmonic motion है, ठीक है, और generally जो हमारा simple harmonic motion है, यह generally है, तो हम उसे sine wave में use करते हैं, sine form में, या फिर हम cosine form में उसको use करेंगे, clear, तो simple harmonic motion, तो हम लोग जानते हैं क्या होता है, कि किसी भी point के अबाउट, to and fro motion होना, किसी भी point के अबाउट, to and fro, suppose यह हमारा एक pendulum है, और यह pendulum हमारा क्या है, इस इधर move किया, इस side तक आया, फिर मने release किया, वापिस यह extraction में आया, और यह फिर इधर चला गया, clear, तो हमारा क्या है, यह जो pendulum का bob है, clear, यह हमारा, इस mean position के about, इस pendulum की mean position means equilibrium position, mean position क्या होती है, अब यहाँ पर हम clear कर देते हैं, कि what is the mean position, देखे, mean position क्या होती है, कि जब भी हम किसी body को, system को create करते हैं, कि उसमें हमने mass लगा जब उसके बाद वो किसी particular rest में आके, system जो rest में आता है, rest में आ गया, मतला उसके बाद अब जो forces लग रही है, वो gravitational force जो भी forces लग रही है, उन सब forces को balance कर रहा है, balancing condition में जाके हैं, जहां पे वो rush position में हैं, उस position हम बोसेत है, equilibrium या mean position, अब इस position के बाद जब vibration हमने force लगाया और वो vibrate हुई, clear, तो वो उस mean position के about vibration लेते हैं, clear, तो कोई भी motion, हम पुरी vibration में किसी भी motion की study करेंगे, हम उस mean position के about ही उसकी study करेंगे, clear, तो pendulum हमारा क्या है, इस mean position के about oscillate हो रहा है, तो यह हमारा क्या है, simple harmonic motion, ठीक, हम कभी भी देखेंगे, जैसे यह pendulum क्या है, जब हम इधर ले गए, इस तरफ ले कर जा रहे थे, इस तरफ, clear, तो इसका जब बॉब है, उसकी acquisition हमेशा mean point के about लगेंगे, किसी को भी हम, किसी भी system को हम displace करेंगे, उसकी equilibrium position से mean position से, तो displacement किसर भी direction में, उसे हमें कोई मतलब नहीं है, displacement किसी direction में होता है, उसे कोई मतलब नहीं होता है, बस यह ध्यान देना हो, वो जो body displaced हो रही है, उसकी acceleration mean position के towards लगती है, clear, यह हमारा क्या हो जाता है, simple harmonic motion, वो simple harmonic motion को generally हम represent कहलते है, x equal to a, कोई एक amplitude होगा, एक magnitude, x a sin omega t, generally puri vibration में आपको ऐसे मिलेगा कि हमने एक motion लिया है, जो simple harmonic motion, उसको revision करें a sin omega t से, यह पर a cos omega t से, clear, a इसका क्या होता है, amplitude होता है, जो भी यहाँ पर displacement x क्या है, displacement है, a उसका magnitude है, sinusoidal form में motion हो रही है, omega उसके angular frequency है, t उसका time मतलब time है, कि कितने time से वो कर रहा है, clear, यह हो यह हमारा simple harmonic motion, phase difference, now what is phase difference, suppose हमारे पास motion है, x1, एक simple harmonic motion है, x1 equal to a1 sin omega t, suppose यह है pi, clear, यह pi है, उसके, x2 suppose है a2 sin omega t, suppose यह है pi y2, अब अगर आप देखें, दोनों के बीच में angular difference कितना है, pi और pi by 2, clear, यह जो हमारा a1, पहला जो x1 है, यह हमारा a1 magnitude पे है, और pi जो है, उसके angular difference, उसमें है, a2 जो है, दूसरा जो motion हमारा x2 है, उसका a2 magnitude है, और इसमें pi by 2 है, दोनों में अगर आप देखें, दोनों के जो angular difference है, हो pi by 2, clear, दोनों के angular difference किया, pi by 2, इसी angular difference को हम बोलते है phase difference, यह फिर phase angle, ठीक है, it is the angular difference between two rotating vectors, representing SHM, simple harmonic motion of same frequency, तो यह तो हो जाता हमारा phase difference, अब पूरी vibration में आगे जाके फर्दर सेकंड यह थर्ड यह में जाके पढ़ेंगे, हमें phase angles निकालने होते हैं, phase angle ही है, अगर एक ही system में दो motions हो रही हैं, तीन motions हो रही हैं, उनका आपस में phase difference किया है, इसलिए जरूरी होता है, उससे हमें क्या मिलता है, उससे हमें दिखते है, beat phenomena's मिल जाते हैं, और interference होता है, तो उनका magnitude कितना increase करेंगे, अगर मोशन के सारे के सारे amplitude एडिशन में आ जाए, तो उनका magnitude कितना बढ़ जाएगा, यह सब चीज़े हमारे क्या होती है, phase difference की importance में आजाती है, now what is the amplitude, किसी भी body का, vibrating body के mean position किया about displacement, maximum displacement कितना होगा, कि suppose यह pendulum, जो था, maximum यहीं तक displaced कर सकता है, इसके आगे नहीं गया, particular angle होगा, जो magnitude होगा, वो उसका, क्या होगा, maximum displacement होगा, तो generally अगर हम इसको waveform में represent करें, तो यह हमारा इस तरह से, अगर इसकी waveform जा रही है, तो यह जो होगा, इसका maximum amplitude displacement होगा, इसकी हम क्या बोलतेते हैं, amplitude, clear, अब हम आजाते हैं, free vibration and natural frequency, now next is the free vibration and natural frequency, the vibration of a system, because of its own elastic property, कोई भी system, अगर अपनी elastic properties के कारण vibrate कर रहा है, और external force उसके एक्ट नहीं कर रही है, तब उसको बोल देते हैं, free vibration, अब जैसे free vibration में हम बात करते हैं, इस pendulum की, pendulum के देखें, यह pendulum मैंने इसको displace किया, यहां पे, मैं इसको हाँ से पकड़ के लाया हूँ, यह bob जो है, इधर को motion करना start करतेगा, इस direction के, mean position की तरफ, clear? तो यह pendulum का जो bob है, यह अपना mean position की तरफ आएगा, लेकिन यह अपनी इस position पे रूखेगा नहीं, क्योंकि जब यह इस particular height तरफ मैं लेके आया था, अपने हां से पकड़ के तो इसमें potential energy आ गई, और जैसे मैंने छोड़ा इस potential energy के कारण यह क्या है, अपनी इस की तरफ move करने लगा, mean position की तरफ, और इसकी potential energy यहां तक कौंस्ते कौंस्ते kinetic energy में करवाट हो गई, अब यहां पर इसमें इतनी kinetic energy करने थी कि यहां से stop नी करेगा, यहां से आगे चबा जाएगा और यहां पर आजाएगा, clear, अब देखिए यहां पर जब मैं इसको इस particular height तक लेकर आया और अपना हाथ छोड़ दिया, यहां से पकड़ के लाएगा, मैं अपना external force लगा रहा हूँ न उसको पर, जब मैंने अपने external force लगा रहा हूँ तो मैंने उसको छोड़ा, तो वापिस किया हुआ हूँ वहां से, रिलीज हुआ, और वह अपनी elastic nature के कराण हो क्या क्या है, मतलब कि उसमें masses है, elasticity है, gravitational effect उस पर आ रहा है, तो उन सब के क्राण क्या हूँ अपना vibrate करना start हो गया, mean position क्या हूँ यह होता है हमारा free vibration, तो किसी भी body पर हम force लगाएं, और force लगाने के बाद छोड़ दें, तो छोड़ने के बाद जो vibration हो रहा है, इस की frequency से होता है, तो उस frequency को हम बहुते है, तो natural frequency क्योँ बहुते है, तो free vibration क्सके कराण और हो रहता है, nature के कराणु बहुता है, इसलिए शूच्प वाईविरिकर सो देन दौढ़एं, अम बात करते हैं फोर्स वाइबरेशन की इस फोर्स वाइबरेशन की होता है तक है कि मैं इस पेंडलम को मैंने पकड़ा और यहां लें अब बार वर फिर यहां ला दो वैंने से पकड़ ब्बरीशन में और कूट लग रहा हूंि मैं कंट्नियस इसमें इस0 कि क्या है673 हुआ है Championship और कुछ रहा है यह मैं फोर्स और हो थी थी सिश्टम पे एक्श्टनल फोर्स कंटियुस लगता है तो उसको हम बहुत देते हैं forced vibration, clear? The vibration which the system executes under an external periodic force, तो वो ज़ता है मारा forced vibration. Now, damping, it is a resistance to the motion of loading. Damping एक बहुत important term है, अगर हमें किसी भी system की vibration को minimize करना है, absorb करना है, तो हमें damper के जरुद पढ़ती है, damper हम system में लगाते हैं, हमने अपने last lecture में जो mechanical system को discuss किया था, तो में दिखा देंग को mechanical vibrating system में तीन component important है, mass, elasticity, stiffness आजाती है, और क्या जाता है, damper. Damper करोल क्या होता है, vibration energy को absorb करना, तो damping is the resistance to the motion of the body. Clear? अब damping, तेखिए होती है, damping कुछ नहीं होती है, हमारा क्या होता है, जैसे मैं बात करूँ हम pendulum का ही example नहीं तो, pendulum is a simplest example नहीं रहे है, यह pendulum है, मैं इसको यहां पर लेका आया, मैं इस पड़िकर है छोड़ दिया, तो इस फोड़ देंगा, फिरी vibration होगा, यह अपना vibrate कर रहा है, और कुछ टाइम बाद ऐसे vibrate करते करते हैं, कुछ टाइम बाद यह अपनी main position के बाद आकर rest में आता है, ठीक, अभी इसमें resistance कहां से मिलना है, क्यों rest में आ रहा है, क्योंकि इसको resistance मिलना है, एयर से, एयर भी एक damping medium ही provide करते है, ठीक, बड़ यह क्या है, फ्री vibration हो रही है, undamped system है, क्योंकि इसमें अब external, बहुत एयर की damping, जो free air है, ठीक, फ्री एयर से डैंपिंग लगने है, जर्ली वह negligible ही होती है, क्योंकि बहुत time taken होता है उसको rest में आने भी, अब suppose मैं इसी pendulum को एक liquid medium में put up करते है, मैंने क्या कि इसको liquid medium में put up करते है, अब मैं इस pendulum को यहाँ तक लेगा है, छोड़ा तो मैं छोड़ते ही देखता हूँ कि यहाँ से आया, यहाँ तुरंद यहाँ पर आके rest में आ गया, दो-तिन oscillation के बाद क्या जाता है, यह rest में आगा था, क्योंकि अब यह जो है viscous medium, यह जो आपका viscous medium है, यह इसको damping प्रोवाइट कर रहा है, damping क्या करना है, एक resistance प्रोवाइट कर रहा है, तो damping is the resistance to the motion of the vibrating body, तो हम पूरी vibration में एक symbol use करेंगे इस तरह हैं से, यह क्या है हमारा cylinder piston arrangement का एक symbol है, और इसको हम बोल देते हैं damper, जिसम क्या बोलते हैं damper, तो जहाँ पर भी यह लगा होगा, it means क्या है, वो damping system है, वहाँ पर क्या हो रहा है, vibration को absorb करने के लिए इसको लगाएगा, तो यह होता हमारा damping, clear, now what is the readiness, देखी यह मेरा mechanical system है, vibrating system, जिसमें एक mass है, एक spring stiffness है, और यह हमारा damper लगा, जिसका damping coefficient C है, अब इस पर मेरे एक force लगाया है F, suppose वो force ह है F not, एक इसका magnitude, sin omega t, clear, यह force लगाया है, suppose इस mechanical system में mass की जो नेचर frequency, suppose वो है, omega है, इस system की जो spring mass system, spring mass temper system है, उसकी नेचर frequency है, उमेगा है, अगर यह जो force लगा रहा है F system पे, उसकी यह जो नेचर, उस force की frequency उमेगा है, और वो system की natural frequency, omega n की equal हो जाए, तो हमारा resonance की condition अगाती है, और resonance की condition बहुत ही harmful condition होती है, क्योंकि इस condition में system collapse कर सकता है, damage हो सकता है, component break कर सकते है, और अगर, क्या है कि life loss या फिर property loss की हो सकता है, ठीक है, तो when ता force frequency, force frequency क्या है, omega, what is force frequency, omega, यह जो force लग रहा है, किस frequency से लग र यह किसका equal हो जाए, system की natural frequency की equal हो जाए, body की natural frequency की equal हो जाए, omega n, जब हमारी system की natural frequency और force की frequency मेश कर जाती है, तो इस condition को हम क्या बहुत देते हैं, रह जो, next, clear, तो यह होता है हमारा resonance, now next is the degree of freedom, important term है, degree of freedom, तेकि degree of freedom, हम लग बहुत, जहां पर भी motion है, हम हर जगा बढ़ते हैं chemistry में आपने बढ़ावा degree of freedom क्या है, mechanics में बढ़ावा degree of freedom क्या है, आप theory of machine में बढ़ेंगे degree of freedom क्या है, हम vibration भी पर देंगे degree of freedom क्या है, तो degree of freedom क्या है, तो degree of freedom क्या है, कोई भी system जो हमारा vibrate कर रहा है, इसी system की बात करते हैं, इसका k1, m1, ठीक है, इसको हमने इस direction में displace कि अब इस सिस्टम की position को define करने के लिए किस position से कितना डिस्प्रेश हुआ है एक्स वन ही काफी है जो हमें यह बता दे कि वह इक्रियम position से इस position पर है इक्रियम से displaced होने के बाद अब system किस position system का हर एक पार्ट किस position में है वह एक्स वनस्प्रेश हो तो एक्स वन सफिषेंट है ये बताने के लिए जोस्पाने के लिए वह कितना displacement हो किस पोजिशन में हो अगर सिर्फ एक ही पैरामीटर independent parameter, वो parameter किसी और पे depend ना करता हूँ वो parameter किसी और parameter पे depend ना करें एक independent parameter sufficient है हमारे system के हर एक parts की position को define करने के लिए तो वो होता है हमारा single degree freedom degree freedom क्या है? minimum number of independent coordinates degree freedom क्या है? minimum number of independent coordinates required to determine completely the position of all parts of a system at any instant of time ठीक है? उसकों क्या बोलते है? degree of freedom अगर सिरफ एक independent coordinates है तो single degree है two independent coordinates है two degree है three है तो three degree है four F four, five F five, clear? अब आप लोग ये मत confused होना कि हमारे पास three coordinates होते हैं तो हमारा पांच degree कैसे हो गया? ठीक है तो देखे वो इसलिए कि ये सब अब हम इस example से समझते हैं थोड़ा ये second figure पर इस से समझते हैं कि suppose ये एक डिरेक्शन एक डिरेक्शन में मेरा displacement हुआ x1 और इसका displacement हुआ x2 दोनों इक डिरेक्शन में हो रहे हैं डिस्प्रेस्मेंट हो रहे हैं एक ही डिरेक्शन में है m1 और m2 अब m1 का displacement x1 है m2 का displacement x2 तो अगर m1 का displacement x1 हुआ m2 का x2 हुआ तो सिर्फ x1 और x2 दोनों ही हमें required होते हैं उस पूरे system के parts की position को define करने के लिए तो ये कितना हो गया two degree का system हो गया two degree of freedom हम degree यो को शुर्ट टम में लिग देते हैं dof अब इस तरह देखा जिसमें 3 masses है m1, m2, m3 तो generally हम यह मानते हैं कि जितने masses है उतने degree of freedom है 3 masses 3 degree of freedom 4 masses 4 degree of freedom clear तो degree of freedom आप लोगों clear होगा similarly अगर आप देखे pendulum में यह एक ही mass है ठीक यह displaced हुआ सिर्फ theta angle sufficient है यह बताने के लिए कि इसकी position क्या है तो यह क्या हो गया one degree of freedom अब इसमें दो masses लगे थे एक mass ये और एक mass ये और दोनों का अलब लट displacement वा एक का theta 1 और एक का वर्टिकल से theta 1 इसका वर्टिकल से theta 2 तो दो angles जी हमें theta 1 और theta 2 इस system की configuration को बताने के लिए तो यह कितना हो गया two degree of freedom हो गया clear तो हमें यह क्या हो गया two degree freedom system हो गया तो यह हो गया हमारा degree of freedom तो degree of freedom क्या है number of independent coordinates to define the position of the all parts of the system okay now next is the continuous and discrete system continuous distributed भी बोलते हैं और discrete को हम lump system भी बोलते हैं अगर किसी भी system का infinite degree of freedom है किसी भी system की infinite degree of freedom है तो उसको हम बोलते है continuous and discrete system जैसे हमारा cantilever यह हमारा cantilever है अब हम देखे cantilever के हर एक point का अलग-अलग masses है अब इस cantilever पे जब हम force लगाएं suppose हमने यह force लगाया उसके गाणी के डिस्पेस होगा यहां पे डिस्पेस होगा है अब आपकर आपके देखें इसके हर एक part का angle अलग होगा इसके अंगल थीटा थीटा 1 है इस point का angle सब्सक्राइब थीटा 2 है इस part का angle थीटा 3 है इसका अंगल थीटा 4 है तो हर एक point का angular displacement हुआ है उसके mean position से वो अलग-अलग तो यह कहाँ तरह से infinite degree of freedom क्योंकि infinite points होगे infinite points का अलग-अलग mass होगा तो उसका क्या होगा वो infinite degree होगा तो mechanical system which have infinite degree of freedom are known as continuous system और इसको हम distributed system भी बोलते हैं कि हर point है distributed है तो discrete and lump system अगर हम यह माने कि सारा का सारा mass एक ही जहां पे लग रहा है अगर हमाने कि candy river का पूरा का पूरा mass एक ही है अलग-अलग mass नहीं है और displacement नहीं है तो उसको क्या मानेंगे हम क्या है यह discrete system और lump system है उस case में उसका जो degree of freedom क्या होगा finite होगा मतलब 1,2,3,4,5 something होगा ठीक तो होजएगा हमारा discrete and lump system जिसे हमारा spring mass system, pendulum system हम इसमें मानते है कि हमारा क्या है discrete and lump system है classification of vibration generally vibration system को हम six types में classify करते है number one free and force vibration दूसरा है हमारा damped and undamped third one is the steady and transient fourth one is the linear and non-linear free deterministic and random, then longitudinal transverse and torsional vibration इसको हम one by one देखते है free and force, free and force just अभी हमने देखा कि free क्या है जब system के हमने force लगाया और force को छोड़ी है छोडने के बाद जो vibration हो रही है लिकिर अगर force को continuously लगा कर रखे है तो वह हमारी क्या हो जाएगी force vibration हो जाएगी फिर damped and undamped क्या होता है अगर किसी भी system में damper लगाया जैसे suppose यह है मेरा spring और यह है mass इसमें कोई damper नहीं है तो यह है मेरा undamped undamped मतलब इसको resistance to motion नहीं मिलता है, वो nature के कांट मिलता है, यह से otherwise इसको नहीं मिलता है ठीक, दूसरा अगर मैंने इसमें यह लगा जिया damper spring mass system यह क्या हो जाएगा अगर हम कोई भी viscous medium या कोई भी external medium इसमें fit कर रहे है उसको resistance प्रवाइड कर रहा है तो हम बोल देते हैं उसको damp system हो गया हमारा free and force दूसरा हो गया हमारा damped and undamped system फिर होता है हमारा steady and transient vibration अगर steady and transient vibration में क्या होता है कि suppose हमारा यह vibrations है यह vibration गया गया चलता गया, कुछ time बाद Dutch Day oversight तो suppose हमारी time की scale थी हमारी displacementक की scale थी अगे अगर पर्टिकुलर कुछ वाइब्रेशन खतम हो जाती है ऐसे तयान्जियान्ट वाइब्रेशन के लिड़न हो जाती एक उसको हम बोलते हैं अगर अगर्टिकुलर कुछ फाइनी स्प्रिंग मास है मैं इसको डिस्प्लेस किया हूँ बहुत नीचे तक लिए अब जैसी मैं इसको छोड़ूँगा फोर्स को हटाऊँगा तो हमारी फ्री वाइब्रेशन होगी बट यह मास्ट जो है मेरा कैसे जाएगा ऐसे लहराते लहराते वापी जाएगा कि गिलते हुई ठीक है मैं क्या किया इस पोजीशन से मैं इस τις लेकर आया मैं इस ने छोड़ा जैसी मैं छोड़ूंगा तो ऐसे आसे वापिश जाएगा यह क्या मेरा ऑप्लार वाइब्रेशन लेकिन अगर शोड़ा सा नीचे लेकर आपक छोड़ुआ इसी कि एक्सिस के बाद वापी चला जाएगा यह मेरी लीनियर वाइबरेशन तो नोन लीनियर और लीनियर वाइबरेशन क्या है लीनियर में क्या होता है वह स्मॉल डिस्प्रेस्मेंट पर रिस्पॉंस करता है लोन लीनियर में हमारा अगर हमने डिस्प्रेस जाधा कर दिया है तो क्या होगा एक दम से क्या जिग-जैग पात को फोलोव करते हो अपने ओरिजिर पॉजिशन में आएगा यह क्या जाता है हमारा नो लिए वाइबरेशन तो हमारी पूरी की पूरी वाइबरेशन हम लोग नीनियर मोशन की ही स्टड़ी करेंगे उसलिए हम यहां पर आपके स्लेवर्स में सिरफ क्या है लीनियर तक ही हम स्कोप में हमारे फिर आ जाता है हमारा डिटर्मिनिस्टिक और रेंटम वाइबरेशन क्या होती है कि जो वाइबरेशन को हम एक पर्टिकुलर टाइम पर यह पता कर लें कि हाँ इसका एम्प्रिचू इस पर्टिकुलर टाइम पर इसका इस पॉइंट पर इसकी डिस्प्लेश्मेंट क्या होगी इसकी विलोश्टी क्या होगी इसकी एक्सलिएशन क्या होगी इसको हम पता कर सकते हैं तो यह हमारी टिटर्मिनिस्टिक वाइबरेशन है बट रेंडम में क्या होता है रेंडम इस तरह से होती है ऐसे गई कुछ पाता नहीं चलता है तहां जा रही है इस तरह से इसी एक्सिस के पैलर या उसी एक्सिस की लाइन में हो रहा है तो उसी एक्सिस के लाइन में हो रहा है तो उस किया तक हमारी के टांसवर्स भीरेंशन है जटिनी हाँ पहरे बीम होती है सोबूब क्या दिस्प्रेस होarning है कंटी लिवर मेरी डिस्प्रेस होती है क्लिर?! क्यूब एनकिट के पहरे ऐखस अ जिसा था आप इसका ऐक्सिज ऐसे है एक्सिज को मैंने अक्सिजिए कर दिया इस को हमने क्या एसे rotation दे गगा हुआ मैं रोटेट करत तो इस shaft मेरी क्या हो जी से suppose इस विवने साथ को पकड़ा बलागा ंए इस इस को मैं ऐसे rotation दे रहा हूँ दो इस shaft मेरी twist होई की veg시 shift होई यह disc ली क्या ओग विदिद 그 क्या ےक्या हूं हम अगर हमने यह vanilla यहां पर फिक्स किया है यहां इस आपके यहां दो के रिट्स कार रहे हैं यह इस ट्रबीट कर रहा है कि अगर मेरी एक्सिज ऐसे आए जाए तो यह ट्रांसवर्स एक्सिज ऐसे आए लोंगिस्ट्जूड़ल तो यह क्या है longitudinal यह क्या है transverse और यह क्या है rotation ऐसे से क्या हो रहा है rotation टॉश्टर वाइबरेशन तो यह क्या होगा हमारा longitudinal transverse और टॉश्टर वाइबरेशन होती है उनमें यह 6 parameter उसमें include होते हैं 6 में से कोई-कोई ठीक है जैसे हम बात करें इस spring mass की small displacement अगर small displacement है तो linear vibration देंदी है थ्यान देजिए small displacement, linear vibration large displacement, non-linear vibration तो पूरी की पूरी vibration में हम एक assumption लेके चलते हैं कि vibration का displacement है small है आप कोई numerical करेंगे तो वहाँ भी लिखा है small displacement आर्टिकल पढ़ेंगे उसमें लिखा है small displacement क्यों लिख लिखा है कि ताकि हमें linear motion मिले और linear motion के हम analysis easily का सकते हैं ठीक है तो सबकोजिए मैंने मांस को small display कि ए x और छोड़ दिया मांस यहां तक नीचे आया और छोड़ दिया छोड़ने पर क्या होगा small क्यों किया ताकि linear मिले छोड़ दिया उसके बाद जो vibration होगी, free होगी, clear, ठीक है, किस type की हो रही है, इसी axis की बाउट हो रही है, longitudinal है, clear है, easily हमें इस type के vibration में, जब हमें low-near pattern नहीं मिला, तो हमें क्या है, एक तरह से, क्या मिलता है, determination vibration मिल जाती है, determination vibration मिलती है, हम पता कर सकते हैं, कुछ time बाद क्या होगा, यह rest में आजेगा, तो यह हमारा क्या हो जाता है, transfer हो जाता है, ठीक है, damper नहीं लगा, तो यह हमारा undamped है, तो हम देखते तो इस तरह से देखा जाए, तो हमारे 6 के 6 vibrations जो है, किसी ना किसी system में वो हो आज का रेक्चर हम यह भी फिनिश कर रहे हैं, नेक्ट रेक्चर में हम स्टेडियू करेंगे, सिंपल हार्मोनिक मोशन को फ्रो डिटेल होई, तो नेक्ट रेक्चर के आप ध्यान जीजी, क्योंकि जनली वाइब्रेशन में क्या हो रहा है, सिस्टम में, दो तीर मासित, च हार्मोनिक मोशन के एडिशन को स्टेडि करेंगे, नेक्ट रेक्चर में हम स्टेडि करेंगे, एडिशन ओ सिंपल हार्मोनिक मोशन, clear, so see you in lecture चल, thank you very much.